नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि आपकी गोचर कुंडली क्या कहती है Singh राशि वालों की। तो केतु और चंद्रमा जो है तृतीय भाव से अपनी यात्रा को स्टार्ट करेंगे। शनि जो है शश नामक पंच महापुरुष योग का बनाकर बैठे हुए हैं आपके सप्तम भाव में। बुध और राहु और गुरु एक साथ है नवम भाव में, सूर्य आपके बैठे हुए हैं दसवें घर में। तो ये स्थिति बनती है ग्रहों की। अब ये ग्रह क्या-क्या आपको परिणाम देंगे, क्या अच्छा क्या बुरा करेंगे, ये सब कुछ हम जानने वाले हैं। तो ये है स्थिति ग्रहों की। चलिए अब शुभारंभ करते हैं, क्या कब कैसे होगा, उपाय क्या होंगे। तो Singh राशि वालों, आप ये चीज़ जान लें कि एक और दो तारीख को आपको बहुत अच्छे परिणाम मिलने वाले हैं। आप अपने कामों में व्यस्त रहेंगे, शारीरिक स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, योग व्यायाम जैसी चीज़ों में आप अपना समय लगा सकते हैं। कुल मिलाकर आपके लिए 65% ये महीना शुभ है। दो नंबर आपके लिए लकी रहेगा। आप लोग हनुमान जी की उपासना और शिव जी की उपासना करते रहें, आपको कोई कष्ट नहीं होगा। और ध्यान रखिएगा, लड़ाई झगड़ा, बहसबाजी, इन सब से बहुत बच के रहिएगा और हर उस नियम को पालन करिएगा जिस नियम से आपकी ज़िंदगी सुधरती है। तो खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आनंद में रहिए, मुस्कुराते रहिए। माँ सरस्वती की आराधना करिए, भगवान सूर्य की आराधना करिए और गणेश जी की उपासना के साथ साथ हनुमान जी की पूजा भी कर सकते हैं। अब बात आती है उनकी जिनके पास जन्म कुंडली नहीं है। तो जन्म कुंडली नहीं है तो आपको ये भी नहीं पता होगा कि मैं कब सक्सेस पाऊंगा या मेरा परिवार कब अमीर बनेगा। तो जब तक आप अपनी और अपने परिवार की जन्म कुंडली हमें नहीं दिखाएंगे तब तक हम आपको कुछ नहीं बता सकते कि आप क्या होने वाला है, क्या नहीं होने वाला है। जन्म कुंडली की डिटेल हमारे सामने आई, फिर हम आपको वो बता देंगे जो आप जानना चाहते हो। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अपनी जन्म कुंडली बनवा कर अपने जीवन को सुखी बनाएं। डरिए नहीं, ज्योतिष आपकी मदद करने के लिए है। ज्योतिष आपकी ऐसी मदद करेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। ज्योतिष के छोटे-छोटे उपाय आपको राजा बना देंगे। तो एक बार सोचिए और अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए ताकि आप अपने बारे में भी बहुत कुछ जान सके। दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। हरिओम, नमस्कार।